दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। आजकल एक मुद्दा बहुत गर्म है और मुद्दा यह है कि महिला सुरक्षा को लेकर के जो सरकारें पूरी तरह जागरूक हैं, महिला आयोग लगातार जो एक्शन लिया करता है, उसी कड़ी के अंदर उत्तर प्रदेश में महिला आयोग ने एक एक्शन लिया। महिला आयोग ने एक निर्देश जारी किए और उन निर्देशों के अंदर सबसे प्रमुख जो बात है वो ये थी कि जिम ट्रेनर, योग जो प्रशिक्षक हैं, ब्यूटी सैलून्स के अंदर, ब्यूटी पार्लर्स के अंदर जो काम करने वाले या फिर टेलरिंग के लिए सिलाई करने वाले, ब्यूटीक चलाने वाले, ये लोग खासकर जो महिलाओं के साथ जुड़े हुए हैं, यानी कि जो महिला जिम ट्रेनर हैं, महिला ब्यूटिशियंस हैं, महिलाओं के सौंदर्य साज सज्जा के लिए, या उनके टेलर हैं, ये इन सभी प्रोफेशंस पर, इन सभी कामकाजों के अंदर महिलाएं ही हों। महिला जिम ट्रेनर हो, महिला ब्यूटिशियन हो, महिला सिलाई कढ़ाई वाले हों, महिला ही योग सिखाने वाले हों। सबसे प्रमुख बात यह कि आखिर एकदम से ऐसा क्या हुआ कि जिस पर उत्तर प्रदेश महिला आयोग की जो अध्यक्ष हैं बबीता चौहान, उनको ये निर्देश जारी करने पड़े। और अब आज हरियाणा महिला आयोग की जो अध्यक्ष है renu bhatia, renu bhatia ने भी कहा कि ऐसा होना चाहिए। उन्होंने भी उत्तर प्रदेश महिला आयोग के अध्यक्ष की सराहना की, उनकी बात की। अब पहले ये सुन लीजिए कि renu bhatia क्या कह रही हैं, फिर आगे आपको बताएंगे कि आखिर सारी बात है क्या।
जिम में लेडीज ट्रेनर होनी चाहिए महिलाओं के लिए और बुटीक्स वगैरह में लेडीज टेलर नाप लेने वाली होनी चाहिए। अक्सर हम कहते हैं मास्टर जी नाप लेंगे, अक्सर हम कहते हैं जिम ट्रेनर बताएगा क्या एक्सरसाइज करनी है। तो ऐसे में बहुत सारे केसेस सामने उत्तर प्रदेश में भी आए हैं और कई जगह आते हैं। हमारे हरियाणा में भी एक केस इस तरह से आया था कि जिम, जिम ट्रेनर ने छेड़छाड़ की। तो ये बहुत अच्छा स्टेप उन्होंने लिया। I appreciate my friend. और, अ, मुझे ऐसा लगता है कि अब इस कदम को हमारी महिलाओं को आगे बढ़ाना होगा, उनको और ज्यादा जिम ट्रेनिंग करनी होगी ताकि वो जिम ट्रेनर बन सके। हमारी महिलाओं को और ज्यादा सिलाई में, अ, एक्सपर्ट होना होगा ताकि वो नाप वगैरह भी खुद ले सके और सिलाई तो स्वयं करती ही हैं। बहुत अप्रिशिएटेबल स्टेप।
तो आपने सुना renu bhatia बबीता चौहान की पा-, तारीफ कर रही हैं, उनकी प्रशंसा कर रही हैं और इसके साथ ही साथ वो कह रही हैं कि खासकर महिला हो जिम ट्रेनर और खासकर महिला टेलर हो। वाकया कुछ यूं शुरू होता है कि 27 अक्टूबर को कानपुर के जिलाधीश यानी कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के जो उनका आवास का कैंपस है, उनका आवास परिसर है, आवासीय परिसर, उसके अंदर एक महिला की डेड बॉडी मिलती है। महिला की लाश दफनाई गई थी। जिनकी डेड बॉडी मिली उनका नाम था एकता गुप्ता। उत्तर प्रदेश के कानपुर के एक बड़े व्यवसायी की वो धर्मपत्नी थी, उनकी डेड बॉडी मिली और उस बॉडी को दफनाया था जिम ट्रेनर ने। उस जिम ट्रेनर ने जिस जिम में जाकर के कसरत करती थी, एक्सरसाइज करती थी एकता गुप्ता।
आपने देखी होगी फिल्म दृश्यम, अजय देवगन और तब्बू उसके अंदर जो मेन किरदार में थी, और अजय देवगन ने दृश्यम एक पार्ट वन और दृश्यम पार्ट टू आप देख सकते हैं, दृश्यम पार्ट थ्री भी आ चुकी है। दृश्यम पार्ट वन के अंदर वो था जिसके अंदर की आईजी हुआ करती हैं वहाँ पर तब्बू, और उनके बेटे को मर्डर के बाद में जिनका जिसकी हत्या हो जाती है। उस फिल्म में दृश्यम में जो अजय देवगन की बेटी का जो किरदार कर रही हैं उनसे असल में हत्या होती है और शव को अजय देवगन पुलिस थाने के परिसर में दफना देता है। वो फिल्म आपने देखी होगी। और कुछ उसी अंदाज में, कुछ उसी स्टाइल में जिम ट्रेनर ने एकता गुप्ता के शव को दफना दिया। 27 अक्टूबर की बात थी ये। 27 अक्टूबर को शव बरामद हुआ। घटना तो लगभग चार महीने पहले की थी, जब जिम ट्रेनर ने उसको अगवा किया एकता को, और सीसीटीवी कैमरे में फुटेज के अंदर वो सब कुछ आया था, जिसके चलते वो खुलासा हो पाया। इस प्रकार की घटनाएं पहले भी दोस्तों कई बार आती रही हैं कि जिम संचालक, gym trainer, ladies tailor, boutique के अंदर काम करने वाले पुरुषकर्मी या ब्यूटी पार्लर्स में काम करने वाले पुरुषकर्मी, महिलाओं के साथ छेड़छाड़ की बातें या इस प्रकार की कई बार बैड टच की बातें आती रही हैं। लेकिन ऐसे कई मामले हैं, ऐसे कई मुद्दे हैं जिसके अंदर की फीमेल जो महिला हैं, चाहे अगर सिलाई करवाने जाती हैं और ब्यूटीक चलाने वाली अगर कोई महिला संचालिका भी हैं साइज नापाना लेने के लिए, लेकिन इसके बावजूद महिलाएं कहती हैं क्योंकि जो मास्टर जी हैं उनकी फिटिंग ठीक आती है और इस लिहाज से वो चाहती हैं कि नापाना वो लें। खैर, अब उत्तर प्रदेश महिला आयोग ने जब ये जारी किया और उत्तर प्रदेश महिला आयोग ने कहा कि इन सब पदों पर, यानी कि इन सब कार्य क्षेत्र में जो कि महिलाओं से जुड़े हुए हैं, तो इनके अंदर जो व्यवसाय देने वाले हों लोग, वो भी महिलाएं हों, जिसके अंदर स्पष्ट कहा गया कि जिम और योग सेंटर में आने वाले की आईडी कार्ड का वेरिफिकेशन हो, जो महिला आयोग ने कहा। स्कूल बस में महिला सुरक्षा कर्मी या महिला टीचर तैनात हो, ये पुरानी बातें हैं, नई चीज़ तो इनमें कुछ ज़्यादा नहीं है, जो नए पॉइंट होंगे वो भी आपको बताएंगे। नाट्य कला केंद्रों में महिला डांस टीचर की नियुक्ति की जाए। पुरुष टेलर महिलाओं का नाप नहीं ले सकते और नाप लेते वक्त सीसीटीवी का होना जरूरी है। महिलाओं के लिए विशेष कपड़े बेचने वाले स्टोरों में, यानी कि जो अंडरगारमेंट्स हैं, उनके लिए महिला कर्मचारियों को रखा जाए। कोचिंग सेंटर में, ट्यूशन केंद्र, कोचिंग सेंटर में सीसीटीवी और वॉशरूम की व्यवस्था होनी जरूरी है, हो जरूर हो, वो बेसिक नीड है। जनपद की सभी शिक्षण संस्थाओं का सत्यापन होना चाहिए, ये भी बहुत जरूरी है। बातें सारी जरूरी हैं कि जिम ट्रेनर पे अगर वो महिला कर्मी होंगे तो फिर जो महिला वहाँ पर एक्सरसाइज करने जाएंगी, मुझे लगता है कि उनका काम धंधा भी ज़्यादा चलेगा, महिलाएं महिलाओं के साथ आसानी से असहज भी नहीं होंगी।
लेकिन ऐसे भी कई मुद्दे हैं दोस्तों, जो आज का बदला हुआ सामाजिक परिवेश है, इसके अंदर आपको ऐसी कई घटनाएं सामने आ सकती हैं। अगर बैड टच की बात भी आती है तो मेल टू मेल और फीमेल टू फीमेल आप कई देख सकते हैं केस ऐसे। ताज़ा उदाहरण ले सकते हैं आप हांसी के एसडीएम का और उसके साथ में काम करने वाले जो मसाज का काम देने वाले, एक तरह से वो भी आप ब्यूटी पार्लर का जो सैलून से जुड़ा हुआ काम लगा सकते हैं उसको भी, क्योंकि सैलून के अंदर मसाज का काम, पार्लर के अंदर मसाज का काम हुआ करता है। और उस मामले को आप बिल्कुल ताज़ा मामला है जिसमें आप कोई क्वेश्चन मार्क नहीं कर सकते, यानी कि किसी का मन, किसी की नीयत कहाँ डोल रही है, कौन क्या कर रहा है। लेकिन इसके बावजूद ये ज़रूर कहा जाएगा कि उत्तर प्रदेश सरकार का या महिला आयोग का, और अगर हरियाणा की महिला आयोग की Chairperson मिसेज renu bhatia भी कह रही हैं, तो एक तरीके से तो समाज के अंदर ये बेहतरी का संदेश है। वैसे आप इस बात से कितना सहमत है कि महिला कार्यों से जुड़े हुए कार्य देने वाली, सेवाएं देने वाली जो संस्थाएं हों, उनके अंदर महिला कर्मी हों, जैसे कि योग केंद्र हों, जैसे कि ब्यूटी, ब्यूटी पार्लर्स हों, महिला टेलर्स हों और इसके साथ साथ जिम ट्रेनर हों, आपको क्या लगता है कि क्या वाकई कोचिंग सेंटर्स हो और जो शिक्षण संस्थान है इनकी पूरी वेरिफिकेशन होना भी ज़रूरी है? आपको क्या लगता है इस फैसलों से महिला सुरक्षा की दिशा में और कितने कदम आगे बढ़ सकते हैं? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहे Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।